Hi guys, welcome back to Parcham. My name is Piyush and I'm English mentor. So let's get started with today's marathon. आज की इस क्लास में भी हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत सारे क्वेश्चंस, जिसमें थोड़े से नए टाइप के क्वेश्चंस भी मैंने क्लब किए हैं, यानी कि सेंटेंस रीअरेंजमेंट हम ऑलरेडी करते ही थे, क्लोज टेस्ट के क्वेश्चंस और साथ ही साथ अनसीन पैसेज भी आज मैंने क्लब किया है। तो दो अनसीन पैसेज भी करेंगे और लास्ट में क्लोज टेस्ट भी डिस्कस करेंगे, तो लास्ट तक बने रहिएगा और साथ ही साथ सारे क्वेश्चन के आंसर्स आप करते चलिएगा, जस्ट टू मेक श्योर कि आपको सारे कॉन्सेप्ट्स और सारे लॉजिक्स एग्जैक्टली समझ आते रहें। So let's start this class, but before we start there is something important to be shared and that is SSC का कंप्लीट इंग्लिश कोर्स लॉन्च हो चुका है PARCHAM Classes के ऑफिशियल एप्लीकेशन पे। आप जाके वहां से इस कोर्स को बाय कर सकते हो, जिसमें 50% तक के डिस्काउंट्स आप अवेल कर सकते हो, जो टाइम वाइज वेरी भी करता है। जितना लकी हो गया आप उतना ज्यादा डिस्काउंट्स आप अवेल कर पाओगे। इस क्लास के बेसिक हाईलाइट्स हैं, रिकॉर्डेड लेक्चर्स आपको देखने के लिए मिलते हैं, डाउनलोडेबल PDFs आपको मिलती हैं, लाइव प्रॉब्लम सॉल्विंग सेशंस के साथ साथ में डिटेल पीवाईक्यू के डिस्कशंस होते हैं, जो आपकी एग्जाम प्रिपरेशन की जर्नी को और स्मूथ कर देते हैं। यानी कि जब आपको पता होता है एग्जैक्टली कौन से पैटर्न पे प्रीवियस ईयर में क्वेश्चंस बने हुए हैं, तो थोड़ा सा स्मूथ या थोड़ा सा इजी हो जाता है क्वेश्चंस को और आगे अटेम्प्ट करना, राइट। इस क्लास के रिगार्डिंग या फिर इस कोर्स के रिगार्डिंग कुछ भी इश्यूज होते हैं, you can feel free to contact at double nine two nine five zero seven four zero seven. आप कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हो। साथ ही साथ अगर बाई चांस क्वेरी सॉल्व नहीं होती है, so you have the alternative of mailing your query at parchamclasses zero six at the rate gmail dot com. तो क्वेरी को प्रॉपरली लिखिए और मेल करिए। I will try to answer them as soon as possible, right? So let's start this class. सबसे पहला क्वेश्चन जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं, that is identify the segment in the sentence which contains a grammatical error. मतलब ये spotting error का क्वेश्चन है। चलिए देखते हैं, इसको फोर पार्ट्स में स्प्लिट किया गया है। आपको बताना है कौन सा पार्ट करेक्ट है, कौन से पार्ट में गलती है। I am sorry, it's कौन से पार्ट में गलती है। It is time someone takes concrete steps to alleviate the problem of unemployment in the country. ध्यान से देखो, हमने पढ़ा था it is time या it is high time, ये दो फ्रेजेस जब भी यूज होते हैं, it is time and it is high time, इनके बाद में हमेशा वर्ब की सेकंड फॉर्म ही रखना पड़ता है, एल्स सेंटेंस गलत माना जाएगा। So it is time someone takes की जगह क्या हो जाएगा बेटा, टुक यूज करेंगे and that's how sentence would be correct. तो टेक्स की जगह टुक को रिप्लेस करना पड़ेगा, मतलब टेक्स वाले पार्ट में गलती है। किधर गया? ऑप्शन नंबर फोर्थ पे हमें जाना पड़ेगा। ऑलराइट, चलिए नंबर 122 कह रहा है select the most appropriate option to improve the underlined segment in the given sentence. If there is no improvement required, select no improvement as your answer.
इस सेंटेंस में कुछ पार्ट को अंडरलाइन किया गया है, आपको चेक करना है वो अंडरलाइन पार्ट में कोई गलती है या नहीं। अगर अंडरलाइन पार्ट बिल्कुल सही है तो आप सेलेक्ट करेंगे नो इंप्रूवमेंट रिक्वायर्ड, या फिर अगर गलती को इंप्रूव कर सकते हैं तो आप देखिए इन तीन में से कौन से ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। चलिए सेंटेंस पढ़ते हैं। He refrained from visiting his friend as he had the urgent assignment to complete. हमेशा बोलते हैं मुझे एक अर्जेंट काम है। एक अर्जेंट का मतलब है एग्जैक्टली हम स्पेसिफाई नहीं कर रहे होते हैं, मतलब दी अर्जेंट अगर मैंने बोला तो ये गलत हो जाएगा, it should be an urgent work. Clear है, याद रखिएगा इस चीज को। तो हैड दी अर्जेंट यहां पे गलत है, द की जगह क्या होना चाहिए, एन होना चाहिए। तो इस हिसाब से हम ऑप्शन ढूंढेंगे। हैज अर्जेंट गलत है, नो इंप्रूवमेंट की जरूरत नहीं है, हैड एन अर्जेंट या फिर हैड अ अर्जेंट। देखो अर्जेंट को लिखने के लिए मुझे वॉवल चाहिए, सॉरी यहां पे वॉवल साउंड आ रहा है इसलिए एन यूज करना पड़ेगा, अ गलत है, it should be option number 3। So had an urgent assignment to complete, इस, इस हिसाब से option number 3 would be the correct choice. Alright, चलिए नंबर 123 से select the most appropriate option that can substitute the underline segment. फिर से ये सेंटेंस इंप्रूवमेंट का सेंटेंस है, क्वेश्चन है, अंडरलाइन पार्ट को चेक करेंगे कि क्या उसमें कोई गलती है, अगर नहीं है so it would be no improvement required. Let's read the question. Question कह रहा है, क्वेश्चन आपके सामने है, we have received no information so far to the main island. अब देखो यहां पे we have received no information so far to the main island. अब मेन आइलैंड से हमें कोई इंफॉर्मेशन नहीं मिली है या फिर मेन आइलैंड के बारे में हमें कोई इंफॉर्मेशन नहीं मिली है, इन दोनों में से कुछ भी एक कह सकते हैं। सो, यहां पे सो फार अबाउट हो सकता है या फिर फ्रॉम हो सकता है, सिर्फ इनमें से एक ही ऑप्शन पॉसिबल है। अगर आप ध्यान से देखो तो किसी भी ऑप्शन में अबाउट लिखा ही नहीं है, इसलिए फ्रॉम वाले के बेसिस पे जाना पड़ेगा। तो सो फार के बाद में फ्रॉम चाहिए होगा। सो फार्दर गलत है क्योंकि सो फार्दर, फार्दर का मतलब हो जाता है दूर का, राइट। नो इंप्रूवमेंट रिक्वायर्ड की जरूरत नहीं, just because we need the improvement. Such far from and so far from क्या हो जाएगा, थर्ड हटा देंगे, fourth would be in. Correct sentence हो जाएगा we have received no information so far from main island. इस हिसाब से सेंटेंस सही हो जाएगा, जिसका मतलब है कि अभी तक हमें उस मेन आइलैंड से कोई इंफॉर्मेशन नहीं मिली है। इस हिसाब से आप इसको करेक्ट कर दोगे, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 124 से select the most appropriate option to complete the given idiom. अब यहाँ पे ईडियम को हमें कंप्लीट करना है। ऐसे तो कूल एज के साथ में हम कुछ भी ले सकते हैं, मतलब एयर भी ठीक है, आइस भी ठीक है, आ कुकुम्बर भी ठीक है और आ रिवर भी ठीक है, इस हिसाब से देखें तो। लेकिन हमें यहाँ पे ईडियमेटिकली सही करना है, मतलब एक ईडियम के हिसाब से यहाँ पे क्या होना चाहिए। So it is cool as a cucumber, मतलब खीरे की तरह ठंडा। सो यहाँ पे एयर, आइस और अ रिवर यहां से बाहर हो जाएगा। रीजन है कि हमको ईडियम ही यूज करना है basically. So it should be option number 3, that is a cucumber. Fine, चल 125 पे आते हैं। Fill the blank with the most appropriate option. अब यहां पे सबसे अच्छा ऑप्शन कौन सा है उस पे हमें जाना पड़ेगा। चलिए देखते हैं। The small coffee shop at the end of the road is dash.
अब यहाँ पे हमको पता है कि क्या यूज करना है, यहाँ पे यूज करना है पॉजेसिव प्रोनाउन, और पॉजेसिव प्रोनाउन यूज करेंगे तो हमने प्रोनाउंस में ऑलरेडी पढ़ा हुआ था कि यहाँ पे दो दो मिलते हैं, एक पॉजेसिव प्रोनाउन का काम करता है, दूसरा पॉजेसिव एडजेक्टिव का काम करता है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे माय और माइन दोनों ही वर्ड्स को हम पॉजेसिव प्रोनाउंस में पढ़ेंगे, लेकिन एक ही प्रोनाउन का काम करता है, एक एडजेक्टिव का काम करता है, राइट। हमने सीखा था जब भी सेंटेंस का कॉन्टेक्स्ट खत्म हो रहा होगा हमेशा हम प्रोनाउन वाले को यूज करेंगे, मतलब ये करता है एडजेक्टिव का और माइन करता है किस चीज का, प्रोनाउन का काम। तो जब भी सेंटेंस का कॉन्टेक्स्ट खत्म हो रहा होगा मैं कभी भी माई नहीं यूज करूँगा, मैं हमेशा माइन यूज करूँगा। ऐसे आर एंड आर्स होता है, मैं कौन सा यूज करूँगा, आर्स यूज करूँगा अगर सेंटेंस का कॉन्टेक्स्ट खत्म हो रहा है। चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या कह रहा है, रोड इज डैश। अब देयर है, माइन है, माई है और आर है। देखो आर भी यहाँ पे एडजेक्टिव का काम कर रहा है इसलिए गलत हो गया, माई भी एडजेक्टिव का काम कर रहा है गलत हो गया, देयर भी एडजेक्टिव है, देयर्स होता है प्रोनाउन, तो ये तीन तो एलिमिनेट हो गया ऑटोमेटिकली। माइन अगर मैं यूज करूँगा तो दिस वुड बी करेक्ट क्योंकि माइन यहाँ पे प्रोनाउन का काम करता, कर सकता है, इसलिए ऑप्शन नंबर टू के साथ मेरे को जाना पड़ेगा। ऑलराइट, गोल्डन रूल्स में जो यूट्यूब पे सीरीज डाली है उसमें भी मैंने आपको एक चीज क्लियरली बताई हुई है। चलिए 126 पे आते हैं। Identify the incorrectly spelled word in the given sentence and select the option that rectifies the spelling error. इस स्पेलिंग एरर का एक दूसरा फॉर्मेट है जो पूछा जाता है, इसमें से कुछ वर्ड्स को अंडरलाइन कर दिया, कुछ वर्ड्स को यहाँ से पिक कर लिया गया है, आपको बताना है उन वर्ड्स की स्पेलिंग सही है या गलत है। चलिए देखते हैं कौन से कौन से हैं। सबसे पहला डिफिकल्ट मिल गया है, ये भी है यहाँ पे। देन वी हैव, uh, सस्पेक्ट है, डिफिकल्ट के बाद में हमारे पास में सस्पेक्ट है, ठीक है। उसके बाद में हमें मिल गया है panther, it's P N T H A R, किधर गया, it's panther, and then it's kicked, K I C K D, यहाँ पे के आई सी के ई डी लिखा है बेटा। तो फोर्थ वाले में देखो यहाँ पे के आई सी के डी लिखा हुआ है। आई गेस दिस इज, uh, इसमें तो किक सही लिखा है बट यहाँ ऑप्शन में इट्स के आई सी के ई डी, तो कुछ तो गड़बड़ है आई इस हिसाब से। अगर हम ऑप्शंस के हिसाब से देखें तो it should be option number fourth, यहाँ पे के आई सी के डी का स्पेलिंग गलत लिखा हुआ है, तो मे बी यहाँ पे भी किक गलत होगा। इस हिसाब से I will go with option number fourth. जिस हिसाब से क्वेश्चन रिप्रेजेंट करा उस हिसाब से तो it should be option number fourth, because kicked की स्पेलिंग के आई सी के ई डी होती है, यहाँ पे के आई सी के डी दिखा रहा है, इसका मतलब है ऑप्शन में कहीं ना कहीं कुछ तो हेर फेर हुई है। चलिए फिलहाल so it should be K I C K E D. Suspect की spelling S U S P E C T होती है, एग्जैक्टली सही लिखी है। डिफिकल्ट में it's D I double F I, यहाँ पे भी सही लिखा है। यार कुछ तो ऑप्शन का लोचा हो गया। Let's skip this question. फिलहाल मैं आपको सारी स्पेलिंग्स बता देता हूँ। डिफिकल्ट की spelling it's D I double F I C U L T, difficult. Pandemonium की P A N D E M O N I U M बिल्कुल परफेक्ट है। पैंडेमोनियम का मतलब होता है शोर शराबा मचाना या फिर थोड़ा सा केओटिक सा कुछ भी कर देना। किक की स्पेलिंग बिल्कुल सही है, के आई सी के ई डी बिल्कुल सही है। सस्पेक्ट की it is S U S P E C T. फिर पैंथर की spelling P A N T H E R, यहाँ पे ये सब कुछ गड़बड़ लिखा हुआ है, राइट। सो ये सारी चीजें यहाँ पे गड़बड़ है।
तो क्या करना है यहाँ पे, सारी स्पेलिंग, सारे वर्ड की स्पेलिंग सही, सही लिखी हुई है, तो इवेंचुअली यहाँ पे शायद ऑप्शंस में कुछ ना कुछ तो झोल हुआ है। यही वाले ऐसे वर्ड्स हैं जिनका बेसिकली आपको स्पेलिंग एरर फाइंड आउट करना होता है, तो स्पेलिंग के बेसिस पे आप ध्यान रखिए, जो भी एग्जैक्टली स्पेलिंग पूछी जाएगी उस हिसाब से आप करेक्ट कर दीजिएगा। तो स्पेलिंग्स मैंने आपको बता दी है। Let's move ahead to the next question. 127 से select the most appropriate option that rectifies the error in the following sentence. अब आपको बताना है इसमें से ये एक सेंटेंस दिया है, इसमें कोई ना कोई गलती है। अब आपको बताना है कौन सा फॉर्मेट अगर मैं चूज करूंगा तो ये सेंटेंस को करेक्टली लिखेगा, मतलब ये सेंटेंस कैसा है, गलत है। आपको चार में से बताना है कौन सा फॉर्मेट इस सेंटेंस को करेक्ट करके बता रहा है। देखिए जब भी हम वन के कॉन्टेक्स्ट में बात करेंगे हमेशा इसके आगे जो प्रोनाउन यूज होगा वो हिज और हर के बेसिस पे यूज ही नहीं हो सकता, इट शुड बी वन के बेसिस पे, ओ एन ई अपोस्ट्रोफी एस। मतलब जब भी हम अनबायस्ड होते हैं, ही शी के बेसिस पे बायस्ड नहीं होते हैं, तो वन यूज करते हैं, और इस केस में हमेशा वन के हिसाब का ही प्रोनाउन यूज करते हैं, मतलब you can not use his और हर। इस वजह से one must do one's duty properly ये होना चाहिए, राइट। यहां पे देखो प्रॉपरली का स्पेलिंग भी गलत है, ए आर एल वाई नहीं होता, it's P R O P E R L Y, तो प्रॉपरली लेना पड़ेगा। फर्स्ट कह रहा है one must do one's duty, अब देखो ये वाला वंस नहीं होगा, इस वंस का मतलब है एक बार, तो ये गलत हो गया, फर्स्ट इज आउट। सेकंड देखो one must do one's duty properly, अब यहाँ पे अपॉस्ट्रोफी मिसिंग है, ये गलत हो गया। थर्ड कह रहा है one must do one's duty का स्पेलिंग देखो गलत हो गया, प्रॉपरली का स्पेलिंग गलत हो गया, तो third is also out. Fourth देखिए one must do one's duty properly, अब इसमें स्पेलिंग भी ठीक है, वन के साथ में अपॉस्ट्रोफी एस भी लगाया और सही फॉर्मेशन भी लिखी है, so we'll go with option number four, that is the correct choice, right. चलो 128 पे आते हैं, select the correct direct form of the given sentence. अब यहाँ पे इनडायरेक्ट फॉर्म लिखी है, आपको डायरेक्ट में इसको कन्वर्ट करना है। Let's look at the question. Isha told Shivani that they did not need to buy tickets. अब यहाँ पे लिखा है डिड नॉट नीड, मतलब वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज कर दी है, ठीक है। They did not need to buy tickets for the match as she had been given free passes for two. Had been given लिखा है, अब यहाँ पे क्या है, हैड के बाद में वी थ्री वाला कॉन्टेक्स्ट यूज हुआ है। अब ये इनडायरेक्ट फॉर्म है, मुझे पता है कि जब इनडायरेक्ट में we to use हुआ है तो डायरेक्ट में क्या हो जाएगा, वी वन यूज हो जाएगा। पहली चीज तो ये हो गई। दूसरा यहाँ पे हैड बीन यूज किया गया है तो इन, डायरेक्ट में क्या हो जाएगा, हैज या हैव के कॉन्टेक्स्ट में बात होनी चाहिए। तो इन दोनों चीज को मैं मैच कर लूंगा, जिसमें भी ये करेक्ट हो रहा होगा उसी के बेसिस पे मुझे जाना पड़ेगा। चलिए देखते हैं। अब यहाँ पे ईशा सेड टू शिवानी, ये सब में ईशा सेड टू शिवानी यही वाला कॉन्टेक्स्ट है, मतलब आगे ही मैच करना है। पहला बोल रहा है दे डिड नॉट, यहां पे भी डिड नॉट, इधर भी डिड नॉट, ये बाहर हो जाएगा, फर्स्ट इज आउट। सेकंड देखो, Isha said to Shivani से डिड नॉट नीड, अब यहां पे भी फिर से वही हो गया, टू इज आल्सो आउट। थर्ड देखिए वी डोंट नीड, अब डू नॉट क्या होता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, मतलब ये तो फिक्स हो गया। आगे देखते हैं, to buy tickets for the match as I have been, अब यहाँ पे हैज हैव के बेसिस से बात करनी थी, मतलब इतना सही है, have been given free passes for two, मतलब यहाँ पे फिलहाल थर्ड वाला सेंस दे रहा है। फोर्थ देखते हैं, Isha said to Shivani we did not, फिर से यहाँ पे डिड आ गया, मतलब ये बाहर हो गया। कौन सा option, option number three is the correct choice. Alright, चलो नेक्स्ट पे आते हैं।
नंबर 129 पे it says given below are six sentences. अब यहाँ पे छह सेंटेंसेस दिए हैं जिसमें ए और एफ क्या हुआ है, फिक्स हुआ है। देखो ध्यान से, अगर सिर्फ चार सेंटेंसेस हैं इसका मतलब है चारों को आपको शफल करना है। अगर सेंटेंसेस छह आ गए तो अंडरस्टूड हो जाएगा, मतलब लगभग हमेशा ऐसा ही होता है कि फर्स्ट और सिक्स्थ वाला फिक्स होता है। कभी कभार इसको ए और एफ नंबर दे सकते हैं, बट स्टिल आप डायरेक्शन जरूर पढ़ेंगे, राइट। ए और एफ फिक्स है। देखते हैं, द मंथ वाज जनवरी, जनवरी एक मंथ की बात है। On the first morning of the festival, अब यहाँ पे फेस्टिवल की बात होने लगी, मतलब ए के साथ जस्ट बी नहीं लगा सकते, तो बी से शुरुआत गलत हो गई, बी से शुरुआत कर भी नहीं रहे हैं, हमें सिर्फ सी से और ई से शुरुआत करनी है। चलिए सी देखते हैं यहाँ पे। There would be much feast, uh, feasting and merriment during the festival. अब यहाँ पे अभी तक फेस्टिवल का जिक्र तो हुआ नहीं है, मतलब ए के साथ में जस्ट सी हम नहीं लगा सकते, तो सी से ऑप्शन की स्टार्टिंग्स बाहर हो गई, सी बाहर हो गया। ई से शुरुआत करते हैं। The Bihu festival was fast approaching, बिल्कुल परफेक्ट है। द मंथ वाज जनवरी, जनवरी में बिहू फेस्टिवल क्या हो रहा था, फटाफट आ रहा था, मतलब एकदम अप्रोच कर रहा था, डेट उसके करीब आ रही थी। So we have E C D B and E D B C. देखते हैं ई के बाद में सी फिट होता है या ई के बाद में डी फिट होता है। पहले ई के बाद में सी फिट करते हैं। There would be much feasting and merriment during the festival, ठीक है। कौन सा फेस्टिवल आ रहा है, बिहू आ रहा है, और इसी के अराउंड क्या होगा, बहुत सारा आ, मतलब खाना वाना परोसा जाएगा, खाना बनेगा, बहुत सारी खुशी इधर उधर, हर्षोल्लास, ये सब चीजें होंगी। सो ई के साथ में C make sense. Let's read E के साथ में D. The Bihu festival was approach, fast approaching. फिर each household would build a meji, a pile of firewood stacked neatly together in the their backyard. अब यहाँ पे ये ई को डिस्क्राइब कर रहा है, डी क्या कह रहा है कि इसमें हम क्या क्या करेंगे। सो, पहले सी लिखना पड़ेगा जो कह रहा है कि बहुत सारा आ, मतलब सज्जा धजा होगी और बहुत सारी खुशियां मनाई जाएंगी। फिर हम बताएंगे कि कैसे इसमें खुशियां मनाई जाएंगी, राइट। सो सी के बाद ही डी आएगा, सी के पहले डी नहीं आ सकता, सेंसिबल नहीं है। इसलिए ई के साथ में मैं कौन सा कनेक्ट करूंगा, सी कनेक्ट करूंगा। And with this I get option three as the correct choice. E D गलत हो जाता है, ठीक है। चलो पॉइंट थर्टी पे आते हैं। फिर से यहाँ पे क्या है, आपको अरेंजमेंट करना है जिसमें फर्स्ट और सिक्स्थ वाला पॉइंट बिल्कुल फिक्स दिए हुए हैं, आपको सिर्फ ए बी सी डी को वैरी करना है, जिसके लिए आपके पास में चार ऑप्शंस अवेलेबल हैं। आप रीड करेंगे सबसे पहले, फिर देखेंगे कौन सा ऑप्शन एक्चुअली में सेंस देता है। Let's read it. Nicholas Courier is not a usual photographer. अच्छा, मतलब जो नॉर्मल फोटो खींचते हैं वो ये नहीं है भाई साहब, कुछ तो इन्होंने नया किया है। Let's look at what He uses a kite to hoist the camera into the skies and clicks photographs while the camera dangles mid-air. अच्छा ठीक है, कुछ तो यहाँ पे काइट वाइट ये लेके उसके थ्रू फोटोग्राफी करते हैं। फिर कह रहा है he is a kite aerial photographer. अब यहाँ पे देखो बी क्या कर रहा है, बता रहा है कि वो कौन है, ए कह रहा है कि कैसे कैसे फोटो खींचते हैं। तो सबसे पहले मेरे को बताना पड़ेगा कि वो फोटोग्राफर है, फिर मैं बताऊंगा कि वो फोटोग्राफी कैसे करते हैं। इसका मतलब है ए से पहले बी आना चाहिए, ठीक है, मतलब ए शुरुआत नहीं करेगा, सो थ्री इज आउट। अब यहाँ पे बी के बाद ही ए आएगा, ये तो कंफर्म है। अब जिसमें जिसमें भी बी के बाद ए नहीं आ रहा है उसको उसको हटा देते हैं। देखो इसमें बी के बाद ए आ रहा है, इसमें भी बी के बाद ए आ रहा है, ठीक है।
इसमें बी के पहले ए आ रहा है, सो फोर्थ इज आउट। देखो बी के जस्ट बाद ए आ रहा है कि नहीं ये नहीं कंफर्म है, बट बी के बाद ए आएगा ये कंफर्म है। सो इसमें बी ए है, यहाँ पे बी सी है। देखो बी के साथ में ए कनेक्ट करके देखते हैं, फिर बी के साथ में सी कनेक्ट करके देखेंगे, जो लॉजिकल बन रहा होगा उसी को आंसर लेंगे, बाकी एक एलिमिनेट हो जाएगा। इस तरीके से आप शॉर्ट स्पैन में फटाफट क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हो। चलिए देखते हैं, बी के साथ में ए कनेक्ट करते हैं। He is a kite aerial photographer, he uses a kite to hoist the camera into the skies and clicks photographs while the camera dangles mid air. ठीक है, अब बी के साथ में कनेक्ट करते हैं, अ, C. Fascinated, he literally tied his two hobbies, kite flying and photography, together for a living. अब देखो ये क्या बोलता है कि वो क्या करता है, काइट को लेता है, उसमें कैमरा बांधता है और उसके थ्रू फोटोग्राफी करता है। फैसिनेटेड कैसे होगा? जब हम ये चीज जान पाएंगे कि वो काइट से फोटोग्राफी करता है, मतलब पतंग उड़ाने वाली बात, उसमें उसमें कैमरा लगा के फोटो खींचने वाली बात को सबसे पहले बताना पड़ेगा, फिर फैसिनेट हो गया आपकी, अरे ये कैसे हो सकता है। ये तो तभी होगा ना जब एग्जैक्टली बात बताओगे आपकी, अच्छा ये तो बड़ी अजीब सी, अजीब सी बात है जो वो करता है। अल्टीमेटली मेरे को पहले ए बताना पड़ेगा, उसके बाद ही मैं सी यानी कि फैसिनेशन या फिर एस्टोनिशमेंट पे आ सकता हूं। मतलब कोई चौंक रहा है तो बताओ तो पहले कौन सी बात है। इसका मतलब बी के साथ में ए कनेक्ट करना makes more sense, right. So it should be B के साथ में ए। तो बी के साथ में मैंने ए कनेक्ट किया, फॉलोड बाय डी। डी कह रहा है during a trip to India to make photo report on kite making he learned about its unique style of photography, और उसमें fascinated he literally tied his two hobbies. अब जब बताया कि ऐसी हॉबी सीखी उन्होंने, फिर आप उसको जान के चौंक जाओगे, अरे ये कैसी अजीब सी हॉबी है। So it would be B A D C. That's how option number 1 makes sense here, right. चलो 131 पे आते हैं। Select the correct direct form of the given sentence. ये इनडायरेक्ट में दिए हैं भाई साहब, इसका डायरेक्ट फॉर्मेशन बताना है। I suggested to my brother that we should go to the hills for a change. ठीक है, I said to my brother, said, said, सब में said लिखा है, requested यहाँ पे गलत हो जाएगा, जस्ट because डायरेक्ट में हमेशा हम said को ही प्रेफर करते हैं या says या say को प्रेफर करते हैं, राइट। सो यहाँ पे एक तो एलिमिनेट हो चुका है। अब यहाँ पे कह रहा है I suggested to my brother. अब जब सजेस्ट कर रहे हैं तो क्या हो जाएगा, लेट्स डू दिस, मतलब ये करते हैं, चलो सजेशन के कॉन्टेक्स्ट में बात हो गई। तो शैल और वी तो हटा, वी विल और वी शैल तो हटा देंगे, फर्स्ट और सेकंड बाहर हो जाता है। थर्ड देखिए, I said to my brother let's go to the hills for a change. Exactly बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, let's go to the hills for a change, मतलब दिस इज अ सजेस्टिव मोड का क्वेश्चन। तो यहाँ पे let's go to a hills for a change use करेंगे, और जब इनडायरेक्ट हो रहा है तो इसमें हम क्या कर देंगे, मैं सजेस्ट कर रहा हूं मेरे ब्रदर को कि हमें जाना चाहिए हिल्स पे फॉर अ चेंज, राइट। एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है। That's how we'll conclude with option number 3 as the correct choice. चलिए आगे बढ़ते हैं, नंबर 132 पे आते हैं। Select the correct active form of the given sentence. अब यहां पे ये सेंटेंस जो लिखा है ये पैसिव वॉइस में है, कैसे पता चलेगा, चलो देखते हैं। यहां पे इज लिखा है और यहां पे V3 लिखा है। जब भी कभी आपको इज एम आर के साथ में V3 मिल जाएगा, इसका मतलब है ये पैसिव में है। इसका एक्टिव कैसे करेंगे, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगा के। अगर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लग गई है प्लेनली, इसका मतलब ये वर्ब ये क्या हो गया, एक्टिव में हो गया है। करना आपको एक्टिव वॉइस में, चलिए देखते हैं। पीपल आर सेइंग बाहर हो जाएगा, सेकंड पीपल हैव सेड बाहर हो जाएगा, थर्ड देखो पीपल से ठीक है, पीपल सेड भी बाहर हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन नंबर 3 बचता है। सो इवेंचुअली एक्टिव पैसिव या डायरेक्ट इनडायरेक्ट में हमें करना क्या होता है, गोल्डन रूल्स में बताया हुआ है आपको एग्जैक्टली कैसे, सिर्फ वर्ब देखोगे आप और फटाफट आपके सामने आंसर आ जाएगा।
बिना किसी कंफ्यूजन, राइट। देखो इसी तरीके से हम एलिमिनेट करते हैं, आगे का सेंटेंस पढ़ने की जरूरत ही नहीं थी, सीधा हमने पहले वो वाले ऑप्शन एलिमिनेट कर दिए जिसमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म नहीं आ रही थी। तो यहाँ पे आर सेइंग हो गया, गलत हो गया, हैव सेड ये भी गलत हो गया, से इकलौता था, सेड में भी बाहर हो गया। तो तीन ऑप्शन एलिमिनेट हो चुके हैं। क्या अब हमें एग्जैक्टली सही आंसर तक पहुँचने की जरूरत है? इकलौता ऑप्शन यही बच रहा है, तो that means option number 3 is the correct choice. That's how you can easily do the questions अगर आप गोल्डन रूल्स को पढ़ चुके होगे तो। So make sure you go and grab that deal. चलिए आगे बढ़ते हैं। 133 से select the correct indirect form of the given sentence. अब ये डायरेक्ट में लिखा है, he said to me I am going to France next week. अब I am going है मतलब ये क्या हो गया, प्रेजेंट के कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहा है, इधर क्या हो जाएगा, पास्ट के कॉन्टेक्स्ट में बात करना पड़ेगा, ठीक है। He said to me that he will go, बाहर हो जाएगा। तो सेकंड देखो, he told me that I am going, अब ये एम का फिर से एम में कन्वर्ट नहीं हो सकता। थर्ड देखो, he said to me that he were going, he के साथ में कभी वर लगाते हैं, गलत हो गया। थर्ड भी बाहर। अब आप चाहो चाहे ना चाहो ऑप्शन नंबर 4 को ही आंसर मार्क करना पड़ेगा, but then to let's read it. He told me that he was going to France the following week, it should be option number 4। मतलब वाज यूज किया, फटाफट ये इनडायरेक्ट बन गया। देखो कितना इजी है, सिर्फ वर्ब पे फोकस कर रहे हैं। मतलब अगर सेम वर्ब्स हमें दो बार मिलती हैं तब हम सेकेंडरी चीज पे बात करेंगे। जैसे यहाँ पे नेक्स्ट वीक लिखा है तो इसकी जगह फॉलोइंग वीक होना चाहिए, राइट। तो सेकेंडरी पे तब आएँगे जब हमारे पास दो ऑप्शंस आ रहे होंगे, लेकिन सिर्फ इकलौता ऑप्शन ही आ रहा है और ये previous ईयर में आए हुए क्वेश्चंस हैं। तो देखो कितना आसानी से आप इसको कर सकते हो अगर आपको रूल्स पता है एग्जैक्टली, राइट। तो ज्यादा टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है, सीधा वर्ब स्पॉट करो, उसके बेसिस पे ऑप्शन एलिमिनेट करके just get to the right option. चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नंबर 134 से part of the given sentence have been given as options. अब यहाँ पे एक सेंटेंस लिखा है this we can not postpone discussions on this issue although it's urgent. अब ये सेंटेंस को तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है, एक पार्ट इज नो एरर। आपको बताना है इस सेंटेंस में कुछ गलती है या नहीं है। चलिए देखते हैं, बहुत महीन सेंटेंस लिखा है ये, we can not postpone discussion on this issue although it is urgent. अब कोई चीज अर्जेंट होगी तो उस पर डिस्कशन पोस्टपोन नहीं हो सकता। इसका मतलब we can not postpone this discussion on this issue although की जगह क्या लगाना पड़ेगा, बिकॉज इट इज अर्जेंट। यहां पे मुझे क्योंकि अर्जेंट चाहिए होगा। अगर आप हिसाब से सोचो तो ऑल्दो कहते ही ये ऑपोजिट बात करने लग गया, इसलिए ऑल्दो की जगह मेरे को बिकॉज चाहिए। तो जहां पे भी ऑल्दो आ रहा है I will spot the error in that part, मतलब option number 4 is the correct choice. चलिए आगे बढ़ते हैं, 135 पे आते हैं। फिर से यहाँ पे क्या बोल रहा है, एक रीअरेंजमेंट का क्वेश्चन है जिसमें सिर्फ चार पार्ट्स दिए हैं, that's A B C and that's D. थोड़ा सा, अ, टाइपिंग का, फॉर्मेटिंग का इश्यू है, बट डजंट मैटर, चलो पढ़ते हैं। My mother Vimla Kulkarni told me similar words when I got married. They were usually like, you must adjust to your new house and in-laws, try to learn how they eat and cook their food, go out of your way to be friendly and helpful to everybody, etc. When I was young, before a girl got married, her mother would give her some words of advice. But along with this, she said something which helped me immensely in later life. बहुत ज्यादा आसान क्वेश्चन है, सिर्फ एक्सपैंडेड है, थोड़ा सा लंबा लग रहा है।
Let me give you this as a quiz question, इसको आंसर करके बताइएगा। यहाँ पे एग्जैक्टली एक इवेंट रिकॉल किया जा रहा है, जो मतलब जो भी पेरेंट्स अपने बच्चों को सिखाते हैं। So this is basically a suggestion या फिर एक एडवाइस है जो पेरेंट्स अपने बच्चों को देते हैं। It's a very simple question, करके मेरे को ऑप्शंस बताइएगा कि कौन सा वाला करेक्ट होना चाहिए। So 135 I am giving as a quiz question. चलिए 136 पे आते हैं। सेलेक्ट द मिसस्पेल्ड वर्ड। अब ये पहला है फेसेशियस, फिर है एक्सिलरेटेड, फिर है ऑफिशियस, देन इट्स कॉन्स्पिक्यूअस। कौन सा वाला गलत है? देखो यहाँ पे एक्सिलरेटेड में क्या होना चाहिए? E X H I L A R A T E D, exhilarated होता है, है ना, ओवरजॉइड जिसको बोलते हैं। सो एक्सिलरेटेड में ई गलत है बेटा, ई की जगह ए होना चाहिए। बाकी फेसेशियस सही है, ऑफिशियस सही है, एंड कॉन्स्पिक्यूअस सही है। मुश्किल कोई वर्ड है क्या? चलो कॉन्स्पिक्यूअस, चलो देखो कॉन्स्पिक्यूअस का मतलब होता है कोई चीज ऐसी जो चीज क्लियरली विजिबल होती है, मतलब समक्ष जो दिख रही होती है उसको कॉन्स्पिक्यूअस बोलते हैं। चलिए 137, select the most appropriate option to improve the underlined part. अब यहाँ पे क्या है, ये इंप्रूवमेंट बताना है आपको, लेकिन अगर आप देखो यहाँ पे ध्यान से तो कोई भी वर्ड अंडरलाइन नहीं है, कोई बात नहीं, मैं कर देता हूं। इट्स स्कार्सली जिसको आपको रिमूव करना है, या फिर अगर ये सही है तो बिल्कुल परफेक्टली हम इसको मार्क कर देंगे। Scarcely he see his opponent then he went numb with fear. अगर मैं स्कार्सली यूज करूं, हार्डली यूज करूं, बेयरली यूज करूं या रेयरली यूज करूं, इनके केस में दो चीजें होती हैं जो फॉलो करती हैं। पहली तो स्कार्सली, हार्डली, रेयरली, बेयरली के जस्ट बाद में एक वर्ब आनी चाहिए, जो नहीं आ रही है मतलब स्कार्सली, हार्डली, रेयरली या बेयरली नहीं लग सकता, तो थर्ड भी यहां से बाहर हो गया, और यहां पे गलती है तो फोर्थ भी बाहर हो गया। अब यहां पे मुझे क्या लगाना चाहिए, जरा ध्यान से समझो। Scarcely he see his opponent then he went with numb with fear. अब यहां पे हम क्या लगा सकते हैं जिससे ये, I am sorry, no sooner नहीं, नो इंप्रूवमेंट को मेरे को इंप्रूव, uh, रिप्लेस करना है यार, सॉरी सिमिलर दिख रहे थे। So A would be, one would be remove, no improvement की जरूरत नहीं है। स्कार्सली, हार्डली, बेरली, रेयरली नहीं लगा सकता जस्ट बिकॉज इसके बाद में मुझे वर्ब चाहिए थी और यहाँ पे सब्जेक्ट लिखा है, मतलब स्कार्सली, हार्डली, रेयरली और बेरली का एग्जिस्टेंस तो खत्म हो गया। दूसरी चीज, इनके साथ ना हमेशा व्हेन की पेयरिंग चाहिए होती है और यहाँ पे दैन है, मतलब स्कार्सली वाला जो लिस्ट है चार वर्ड्स का वो तो लग ही नहीं सकता। नो इंप्रूवमेंट भी नहीं है, एज सुन एज लगाऊंगा तो पेयरिंग दैन के साथ नहीं हो पाएगी, इसलिए ये भी बाहर हो गया। क्या बचता है? नो सुनर, और उसके बाद में देखो वर्ब भी लगी है, नो सुनर के बाद में डिड भी लगी है, तो क्या हो जाएगा? No sooner did he see his opponent than he went numb with fear. और नो सुनर के साथ में पेयरिंग किसकी होती है बेटा? दैन की होती है, इसलिए this would be the fit option. ठीक है, चलो नेक्स्ट पे आते हैं, नंबर ट्वेंटी वन थर्टी एट पे आते हैं। Select the correct active form of the given sentence. ये किसमें लिखा है? पैसिव में लिखा है, आपको बताना है इसका एक्टिव फॉर्म कौन सा वाला होगा। ठीक है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको इसका एक्टिव फॉर्म बताना है। ठीक है, पैसिव में कैसे? The meal will have been made ready. अब क्या लिखा है? हैव बीन मेड, मतलब हैव बीन प्लस वी थ्री लिखा हुआ है, ये पैसिव में है, इसका एक्टिव में कैसे करेंगे? हैव या फिर हैज के साथ में वी थ्री यूज कर देंगे। तो जिसमें भी विल के साथ, देखो विल तो डेफिनेटली रहेगा ही। अब यहाँ पे मेन वर्ब क्या है? हैव बीन और मेड, मतलब हैव बीन प्लस वी थ्री। अब इसको चेंज कैसे करेंगे? हैव प्लस वी थ्री या फिर हैज प्लस वी थ्री में चेंज कर देंगे। ठीक है, चलो देखते हैं यहाँ पे विल हैव मेड, अब देखो the meal will have made, will have been made ready by the cook by the time you reach the guest house. The cook will have made the meal ready by the time you reach the guest house. ठीक है, will have made, have plus V3 ठीक हो सकता है। The cook will be making, अब will be making में से 2 बाहर हो गया, 3 देखो the cook will make, देखो हमें क्या will make पे जाना है, नहीं, have plus V3 पे जाना है, तो will make गलत हो जाएगा यहां से, ये वर्ब गलत है। थर्ड इज आउट। फोर्थ देखो the cook have made, अब यहां से will ही रिमूव कर दिया, ऐसा नहीं कर सकते, तो ऑप्शन ही 3 बाहर हो गए, एक लौता यही बच रहा है। This is the correct choice. The cook, देखो विल तो ऐसे ही रखते हैं, अभी बताया था, हैव के साथ में V3 लगा देंगे, जो बताया था हैव के साथ में V3 लगा देंगे, that's option number 1 would be the correct choice. चलो 139 पे आते हैं, select the correct passive form of the given sentence, grow more trees. अब जब भी हम ग्रो यानी कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से स्टार्टिंग करते हैं, मैंने आपको बताया था गोल्डन रूल्स में हमने सीखा था एक्टिव पैसिव में कि जब भी V1 स्टार्ट करेगा हमेशा सेंटेंस को लेट से स्टार्ट करेंगे, उसके बाद में ऑब्जेक्ट लिखेंगे, फिर सेंटेंस अपने आप फ्लो में चलता जाएगा। चलो देखते हैं। अब यहाँ पे यू मोर मोर ये सब बाहर हो गया, 3 बाहर हो गए, इकलौता लेट वाला बच रहा है, but let's read it. Let more trees, देखो ये ऑब्जेक्ट है, let more trees be grown, ठीक है, तो 1 option is the correct choice. चलिए 140 से select the most appropriate option that can substitute the underline segment. अब आपको बताना है ये सेंटेंस इंप्रूवमेंट का क्वेश्चन है, अंडरलाइन पार्ट जो है वो सही है या इसमें कुछ एरर की रिक्वायरमेंट है। Let's read the question. By next summer I will have completed my internship and will have return to school. देखो एक बार यहाँ पे will have plus V three लिख गया है, अब अगर एंड से मैं जोड़ूंगा तो सेम पार्ट ही जुड़ेगा, इसका मतलब है दोबारा मुझे विल लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। So I will have completed my internship and have return to school, ये परफेक्ट हो जाएगा, मतलब दोबारा विल लगाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो यहां से नो इंप्रूवमेंट हटाएंगे, रिटर्न टू स्कूल की जरूरत नहीं है, विल रिटर्न टू स्कूल की जरूरत नहीं है, हैव रिटर्न टू स्कूल की जरूरत है। So 2 3 is out, it would be option number 4 that is correct. Alright, चलिए 141 से select the correct passive form of the given sentence. अब ये एक्टिव में आपको क्या बताना है, इसका पैसिव फॉर्म बताना है। क्या लिखा है, our rivals must have spread this rumour, must have plus V three use हुआ है, क्या हो जाना चाहिए इसका, मेरे को क्या बताना है, passive, must have plus V three. अब इसका पैसिव बता पाओगे आप, अभी ऑलरेडी आपको बताया था। देखो अगर ये एक्टिव है, हैव प्लस वी थ्री यूज हुआ है, मस्ट तो हमें लगाना ही पड़ेगा क्योंकि एडिशनल है, जैसे इज एम आर वाज वर लगाते हैं वैसे ही मस्ट एडिशनल है, लगाना ही पड़ेगा, हटा नहीं सकते। हैव प्लस वी थ्री यूज हुआ है, हैव प्लस वी थ्री यूज हुआ है, मतलब एक्टिव में अगर ये यूज हुआ है तो पैसिव में क्या चाहिए, हैज लगाएंगे या हैव लगाएंगे और साथ में बीन लगाएंगे और साथ में वी थ्री लगाएंगे, ठीक है। हैज या have plus been plus V three. अब आप बताइए इसमें से कौन सा वाला सही है, चलो देखते हैं जरा सा। Must have been spread by our rivals, 1 ठीक है। सेकंड देखो this rumour must be spread बाहर हो जाएगा। Third this rumour may have been spread, देखो मस्ट को मे में नहीं करेंगे, this rumour has been spread by our rivals, almost सही है, लेकिन यहाँ पे मे, यहाँ पे मस्ट खत्म हो गया, तो कौन सा इकलौता बचता है, option number 1 is the correct choice. This rumour must have been spread by our rivals. देखो मस्ट लगाएंगे, फिर हैज हैव में से कुछ एक लगाएंगे जिसमें हमें हैव लगाया है, फिर यहाँ पे बीन लगाएंगे जो लगा हुआ है, देन स्प्रेड लगाएंगे, दैट इज वी थ्री। क्लियर। चलो।
142 देखते हैं। Select the most appropriate option to substitute the given group of words. अब यहाँ पे एक वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का क्वेश्चन है। A legal document authorising the police और another body to make an arrest और सर्च प्रीमाइसेस। अब हमने फिल्मों में जनरली सुना होगा यार कि मेरे पास अरेस्ट वारंट है, है ना, तो ये बहुत सिंपल सा वर्ड है। So it's permit, licence, decree. अब देखो इन सबका मतलब परमिशन होता है, लेकिन जब अरेस्ट के कॉन्टेक्स्ट में बात आती है या फिर सर्च के कॉन्टेक्स्ट में, जब बोलते हैं ना सर्च वारंट है, अरेस्ट वारंट है, तो इकलौता वर्ड जो हमने कॉमनली सुना हुआ है दैट इज वारंट, इसलिए we'll go with option number 4, 1 2 3 यहां से बाहर हो जाता है। ये सब कुछ परमिशन देता है, लेकिन सर्च और अरेस्ट के लिए हमेशा वारंट्स होते हैं, याद रखिएगा। चलो 143 पे आते हैं। क्या बोल रहा है? Select the correct indirect form of the given sentence. ये डायरेक्ट लिखा है, आपको इनडायरेक्ट बताना है। एज अ होमवर्क देता हूं 143, बहुत अच्छा नंबर है, इसको आप ऐसा होमवर्क ले लो। क्विज क्वेश्चन है, रीड कर देता हूं। Rani said to her boss, I am going to visit Kashmir and Ladakh next month. ठीक है, याद रखना थोड़ा सा, नेक्स्ट मंथ को भी हमें कन्वर्ट करना पड़ता है किस चीज में, द फॉलोइंग मंथ जैसे वर्ड में, याद है ना, बहुत सारी चीजें बताई थी, तो इसको भी देख लेना। बाकी यहाँ पे एम के केस में बात हुई है, तो अगर हम इसको इनडायरेक्ट में करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये पास्ट में चला जाएगा। थोड़ा सा ध्यान रखिएगा और बताइएगा इसमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट चॉइस हो सकता है। चलिए आगे 144 से select the most appropriate option that can substitute the underline segment. अब यहाँ पे अंडरलाइन सेगमेंट कौन सा है, चलो देखते हैं। Effective communication is a skill that can significant enhance your personal and professional life. अब यहाँ पे अंडरलाइन पार्ट जो है वो इतना है, आ, मैं बताता हूं, दैट कैन से लेके सिग्निफिकेंट एनहांस यहां तक इसका अंडरलाइन पार्ट है, राइट। मैं कोशिश करूंगा कि मैं उसमें फटाफट चेंज कर दूं, बट फिलहाल अभी यहां पे अरेंज कर लीजिए। Effective communication is a skill that can significant enhance your personal and professional life. बहुत सिंपल क्वेश्चन है। देखो यहां पे पहले तो कैन यूज हुआ है, ये एक वर्ब है, इनहांस भी एक वर्ब है, यानी कि इसके साथ में जो भी वर्ड लगेगा ये हमेशा एडवर्ब होना चाहिए। सिग्निफिकेंट का एक और भाई होता है जो होता है सिग्निफिकेंटली। सिग्निफिकेंट एडजेक्टिव होता है और सिग्निफिकेंटली इज एन एडवर्ब। तो वर्ब के साथ तो एडवर्ब ही लगाएंगे, मतलब सिग्निफिकेंट गलत है, इट शुड बी सिग्निफिकेंटली। देखते हैं कौन सा ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। ये तो बाहर हो जाएगा, नो इंप्रूवमेंट रिक्वायर्ड भी बाहर हो जाएगा, विच कैन सिग्निफिकेंटली एनहांसिंग। अभी देखो ये गलत हो गया। कैन के बाद में मैं क्या आईएनजी लगा सकता हूं? नहीं लगा सकता। 2 इज आउट, 3 4 देखो, which can significantly enhance, that's how option number 4 would be the correct choice. चलिए नेक्स्ट 145 कह रहा है select the correct indirect form of the given sentence. I said to Prachi I visited Maldives last week. बहुत सिंपल क्वेश्चन है, विजिटेड मतलब वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज की है। बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे करा चुका हूं, टेक 145 एज द होमवर्क, क्विज करके दिखाओ कि एक्टिव इस, इस डायरेक्ट का इनडायरेक्ट में कैसे करेंगे। यहां पे V2 use हुआ है, वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज हुआ है, अकॉर्डिंगली चेंज करना। लास्ट वीक को थोड़ा सा ध्यान से देख लेना, ऑलरेडी बता चुका हूं कई बार, बार बार नहीं बताऊंगा जस्ट बिकॉज एग्जैक्टली आंसर पे पहुंच जाओगे। सो मेरे को बताओ एग्जैक्टली इसका कौन सा वाला ऑप्शन हो सकता है, 1 2 3 या फिर 4, right. So the question is Of cloze test. Number 146 पे आते हैं। The door behind them was dash, there was no escape. अब देखो the door behind them was के बाद में ब्लैंक है, there was no escape. अब कोई एस्केप नहीं मतलब कोई आ जा नहीं सकता है। ऑप्शंस में क्या क्या है? Unbolted, sealed, vacant and ajar. Ajar का मतलब होता है हल्का सा खुला हुआ होना, लेकिन यहाँ पे कह रहा है देयर वाज नो एस्केप, कोई आ जा नहीं सकता, मतलब कुछ भी एंटर नहीं कर सकता है, मतलब अजार नहीं ले सकते, वैकेंट नहीं ले सकते। अनबोल्टेड का मतलब ऐसे खुला हुआ होना, डजेंट मैटर क्योंकि एस्केप के कॉन्टेक्स्ट में लिखा है इसलिए अनबोल्टेड मतलब जिसका वो जो चिटकनी होता है वो नहीं लगा हुआ है, तो अनबोल्टेड लिखेंगे तो गड़बड़ हो जाएगा, यानी कि क्या बचता है, सील्ड बचता है। The door behind them was sealed, there was no escape. A strange light was dash from a corner. अब यहाँ पे टू के लिए देखते हैं। सेकंड के लिए we have a strange light was dash, emanating, commencing, proceeding या रिक्लाइनिंग। देखो रिक्लाइन करने का मतलब है ही नहीं, कमेंस एग्जाम्स होते हैं, कुछ कंडक्ट कराया जाता है। प्रोसीडिंग का मतलब पहले ही आ जाना, यानी कि इमैनेटिंग मतलब क्या हो रहा है, एंटर हो रही थी कहीं से, right. So strange light was dash from a corner मतलब निकल रही थी कहीं से, कॉर्नर से स्ट्रेंज लाइट निकल रही थी। That did not dash the room but made darkness visible. That did not dash the room मतलब उस, उस, उस लाइट से क्या हो रहा था, रूम कुछ पूरी तरीके से उजाला तो नहीं हो रहा था, लेकिन फिर भी डार्कनेस क्या हो रही थी, विजिबल हो जा रही थी, मतलब डार्कनेस में हल्का फुल्का कुछ दिखना लगता है। यहाँ पे इग्नाइट है, एक्सटिंग्विश है, किंडल है या फिर एलिमिनेट है। किंडल का मतलब होता है दिमाग से कोई चीज जलाना, या फिर जैसे जोश होता है जिसके कॉन्टेक्स्ट में बात करते हैं। किंडल बाहर है, एक्सटिंग्विश का मतलब आग बुझाने से हो जाएगा, बाहर हो गया। इग्नाइट का मतलब सच में लिटरली जला देना, तो ये मतलब नहीं बनाता, वन इज आउट। क्या बचता है, इल्यूमिनेट, मतलब जो क्या कह रहा है, that did not illuminate the room, जिससे पूरा जगमगा तो नहीं गया था कमरा, लेकिन डार्कनेस क्या हो गई थी, विजिबल हो गई थी, राइट। फोर्थ कह रहा है dash alien voice was heard which sounded like a jargon. अब ये क्या कह रहा है, डैश एलियन वॉइस, एलियन का मतलब क्या है, uh, कुछ ऐसी आवाज जो कभी सुनी नहीं गई हो, वैसी आवाज सुनने को मिली, राइट। सो यहाँ पे was heard which sounded like a jargon. अब जार्गन के ऐसी आवाज सुनने को मिली जिसके लिए डैश लगा हुआ है। एलियन से पहले डैश का मतलब है मेरे को कोई ऐसा वर्ड यहाँ पे चूज करना होगा जो एलियन को फिट कर दे। अब इसके लिए ऑप्शंस देखते हैं तो we have a, an, any and the. अब देखो द लगाएँगे नहीं, एनी मतलब एनी एलियन वॉइस, तो अब एनी और एलियन दोनों सिमिलर वर्ड्स हो गए। एलियन मतलब जिसको नहीं जान रहे, एनी का मतलब भी किसको नहीं जान रहे। सो वी हैव ए और एन लेफ्ट। अब अ एलियन का सेंस नहीं, so A would be removed. क्या बचता है, ऑप्शन नंबर टू। क्या लेंगे, an alien voice was heard which sounded like a jargon, ठीक है। फिफ्थ आते हैं dash to the hapless friends. क्या होगा, इनविंसिबल, इनडेलिबल, इनकॉम्प्रिहेंसिबल या फिर इनकॉरिजेबल। यहाँ पे क्या हो रहा है, एक ऐसी एलियन आवाज सुनाई पड़ रही, मतलब जिसको कभी नहीं सुना था, कभी जाना नहीं था, मतलब उसको आप समझ भी नहीं पाओगे। तो उस ना समझने के लिए which was, which sounded like a jargon, dash to the hapless friends, क्या होगा, incomprehensible to the, uh, hapless friends. Invincible नहीं, जिसको कभी हारा नहीं जा सका, दैट इज इनविंसिबल। इंडेलिबल तो सेंस नहीं देगा, इनकॉरिजेबल का मतलब हो जाए जो कभी सुधारा ना जा सके। अल्टीमेटली ऐसी आवाज उन्होंने सुनी जो कभी नहीं सुनी थी, जिसको सुन के लग रहा था कि कैसी आवाज है, right. They went down dash their knees. अब क्या हो जाता है, अपने घुटनों पे से झुक जाते हैं, मतलब अपने नीज पे चले जाते हैं। So they went down on their knees हो जाएगा। एट, इन, ऑन या बाय। एट नहीं, इन भी नहीं, बाय भी नहीं, it should be on their knees. सिर्फ इकलौता तरीका है ये कहने का कि अपने पैरों पे या घुटनों पे आ जाना, इट्स ऑन देयर नीज या on somebody's knees. Sobbing, pleading for their lives. अब क्या हो गया, वो लोग बहुत डर गए और अपनी, अ, जिंदगी की भीख मांगने लगे। Sobbing for their, uh, lives. But the dash sounds continued, but the bizarre, familiar, customary and regular. देखो रेगुलर तो साउंड थी कि नहीं पता नहीं, कस्टमरी भी यहां से सेंसलेस हो जाएगा। फेमिलियर का मतलब उनको हमेशा से स्ट्रेंज लग रही थी क्योंकि एलियन यूज किया है, तो फेमिलियर तो नहीं है। बिजार का मतलब होता है बहुत स्ट्रेंज, बहुत अजीब सी, जिसके लिए एलियन यूज किया हुआ है, मतलब ऑप्शन नंबर 1 वुड फिट। क्या हो जाएगा, डैश साउंड्स कंटिन्यूड स्लोली, मतलब bizarre sounds continued slowly a form seem to dash right before their eyes. Slowly a form seem to dash right before their eyes. Assume, derive, extract या emerge. अब देखो अज्यूम नहीं होगा, डिराइव नहीं होगा, एक्सट्रैक्ट नहीं होगा, इट शुड बी एमर्ज, मतलब कोई भी चीज धीरे धीरे करके निकल के आने लगे, बाहर उभरने लगे। अज्यूम नहीं हो रहा है क्योंकि सच में आ रहा है यहाँ पे, डिराइव नहीं कर रहे हैं, वो कोई फॉर्मूला नहीं है जो डिराइव किया जाएगा। एक्सट्रैक्ट का मतलब होता है किसी चीज का बचा हुआ जो हम निचोड़ निकालते हैं। तो तीनों चीजें सेंसलेस है बिकॉज इसमें एमर्ज की जरूरत पड़ेगी, मतलब कोई चीज सामने धीरे धीरे निकल के आने लगी। So it should be slowly a form seem to emerge right before their eyes which dash their blood. क्या हो सकता है यहाँ पे? यहाँ पे है कर्डल्ड, स्पिल्ड, लॉक्ड या फ्लोट। देखो स्पिल्ड तो यूज नहीं करेंगे क्योंकि ऐसा नहीं कि पोटली में खून भरा हुआ है। फिर लॉक्ड का मतलब भी नहीं है, फ्लोट भी नहीं है यहाँ पे, मतलब फ्लो कर रहा है तब तो चीजें नॉर्मली है। इफ इट इज कर्डल्ड, इसका मतलब ये बोलते हैं ना एकदम मेरी सांसें थम गई, मतलब मेरा खून जैसे लगता है कि जम गया पूरा। सो कुछ भी ऐसा अनइवन सा हो जाना, with blood is curdled their blood and chilled their dash, it was a formless mass with no face. अब ऐसा तो कोई भी देख के डर जाएगा, right. Their blood and chilled their dash. अब चिल्ड देयर क्या हो सकता है? Bones, eyes, head and skin. देखो पहला तो ब्लड हो गया, दूसरा हो गया बोन्स। तो यहां पे आईज, हेड या स्किन के लिए अगर हम जाएंगे तो ये बायस्ड हो जाएगा। So let's go to the general option, that is bones. ठीक है, कॉन्टेक्स्ट कोई भी हो, बोन्स के कॉन्टेक्स्ट में ये जनरलाइज मान दिया जाएगा। So that, uh, that curdled their bone and chilled their, uh, bones, it was formless mass with no face. That's how we'll conclude this, uh, cloze test. ऐसे थोड़ा सा सेंस लगा के आप करोगे तो ये क्वेश्चंस बिल्कुल इजी होते हैं। ठीक है, चलो नेक्स्ट पे आते हैं। अब यहां पे क्या है, ये एक, uh, दिस इज अ रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन या फिर जिसको अनसीन पैसेज बोलते हैं। Let's read it. My path to the house was by no means an easy one. After confused wanderings, thought tangled hedges, struggling with obstacles that looked strange to me in the surrounding gloom, I arrived in front of a long, low building. There, to my astonishment, I found doors and windows open to the pervading mist.
Except for one square window through which a light shone from a row candles on a long mahogany table, the quiet and apparent emptiness of this odd and picturesque building made me pause. अब यहाँ पे कुछ अजीब सी चीज दिख रही है जिस भी घर के पास वो जा रहा है कि even though there was pervading mist, लेकिन चीजें क्या थी, एक विंडो के अलावा बाकी सारी विंडोज खुली हुई थी। तो ये चीज थोड़ा सा अजीब है जिस भी घर में वो जा रहा था, बड़ा एक तो बहुत अजीब सा उसका स्ट्रक्चर था, बहुत अजीब सा वो देखने में था, दूसरा वहां पे बहुत ज्यादा मिस्ट था या फिर फॉगी सा था, या ऐसा कह लो कि बहुत ज्यादा हेजी सा सब कुछ था, फिर भी वहां पे विंडो सारी खुली हुई थी सिर्फ एक विंडो को छोड़ के। The quiet and apparent emptiness of this odd and picturesque building made me pause. और ऐसा कोई देख के डेफिनेटली डर जाएगा कि भाई है क्या अंदर इसके। I'm not much affected by the appearance of things, but the silent place with its similar atmosphere made me feel uneasy. अब ये भाई साहब थोड़ा सा uneasy feel करने लग गए। I was about to reconsider and go back to the road when a second look at the comfortable interior I was leaving convinced me that I was being foolish and sent me straight back to the door which stood open so invitingly. अब फिर यहाँ पे क्या हुआ, उनको लगा कि पहले बाहर निकल जाना चाहिए, फिर उनको लगा कि नहीं यार हो सकता है मैं बेवकूफी कर रहा हूँ ये सोच के कि ये डरावना है या फिर कुछ भी ऐसा है। फिर वो अंदर की तरफ थोड़ा सा बढ़ने लगे। But halfway up to the path, my progress was halted by a sight of a man coming out of the house that I had wrongly assumed to be empty. उसने सोचा था जो ऑथर था कि घर पूरा खाली है, जब वो अंदर की तरफ जाने लगा तो एक आदमी वहां से निकल के बाहर आया। फिर उसको लगा कि अरे मैं तो गलत सोच रहा था, ये घर में तो एक्चुअली में कोई है। Uh, He seemed to be in a hurry, and at the moment when I first saw him was busy putting his watch back in his pocket. He did not shut the door behind him, which I thought odd, especially as he had been looking behind him. He seemed to take in all the details of the place he was so hurriedly leaving. As we met, he raised his hat. This also struck me as unusual, for he displayed more respect than the usually shown to strangers. अब ये कह रहा है कि जो भी उसका एक्सपीरियंस में उसने देखा उसके बेसिस पे ये बता रहा है कि मतलब उसने अपनी हैट निकाल के जैसे रिस्पेक्ट में दिखाते हैं, ऐसा लग ही नहीं रहा था कि मैं एज अ स्ट्रेंजर उसके घर में आया हूं। और इस बात से कंफर्म हो रहा था कि वो आदमी उस घर में नहीं रहता होगा, क्योंकि वो ऐसे चेक कर रहा था चीजों को कि डोर भी बंद नहीं हुआ तो चलेगा, लेकिन मुझे चीजों का थोड़ा सी निगरानी रखनी है, राइट। तो इस हिसाब का कुछ अपीयरेंस उसको देखने के लिए मिला। He seemed to take in all the details of the place he was hurriedly leaving. As he met, he raised his hat. This also struck me as an unusual for the displayed more respect than the usually shown to strangers. जितने स्ट्रेंजर्स को रिस्पेक्ट शो की जाती है उससे ज्यादा वो रिस्पेक्ट मुझे शो कर रहा था। As I was further puzzled that he showed little surprise as bumping into another person in these remote misty surroundings. Indeed, he was so little impressed by my being there that he nearly passed me without a word or any other hint of greeting except the raising of his hat. But they did not satisfy me. I was hungry, cold and eager for creature comforts, and the house before me offered, offered not to go there. Right? अब यहाँ पे क्या कर रहा है, ये सारी बातें तो उसके दिमाग में आ रही, बट फिर इसको लग रहा है कि यार अब इस, इस, इस सारे कॉन्टेक्स्ट से हम हटते हैं, अलग बाहर आते हैं, लेकिन फिर आगे जाके वो क्या देखता है कि यार ये सारी चीजें मुझे थोड़ी स्ट्रेंज तो लगी हैं, बट कहीं ना कहीं उसका दिमाग फिर उसकी जो टेस्ट की जो स्मेल आ रही थी उस पर थोड़ा सा दिमाग इसका डाइवर्ट हो जाता है।
चलिए बात करते हैं इसके क्वेश्चंस की। This is what this passage was talking about. चलिए क्वेश्चन नंबर 1 बोल रहा है which of the following can be inferred about the narrator. जो ये स्टोरी लिख रहा है वो कौन हो सकता है, चलिए देखते हैं। He was a thankful, he was foolish, he was a coward, he was an observant. अब ये सारी चीजें वो देख रहा था कि क्या क्या चीजें कैसी हो रही हैं। सो थैंकफुल तो नहीं था, बिल्कुल बाहर है। ही वाज अ फुलिश, अपने आप को बोल रहा था कि अगर मैं बाहर जाऊंगा तो मैं फुलिश होऊंगा। सो अल्टीमेटली हम कंक्लूड नहीं कर सकते वो फुलिश था। सो 2 इज आउट। 3 देखो, ही वाज अ कावर्ड, अब कायर नहीं था, नहीं तो बाहर आ जाता, वो अंदर की तरफ जाता जा रहा था, मतलब कावर्ड तो नहीं था। सो 3 इज आल्सो आउट। क्या बचता है 4, ही वाज एन ऑब्जर्वेंट, मतलब जो चीजों को मॉनिटर कर रहा था, चीजों को देख रहा था। Let's look at the second question. Select the most appropriate meaning of the word pervading as used in the passage. पहला स्प्रेडिंग, रिसीडिंग, एरी या फिर इमॉर्टल। देखो परवेड का मतलब होता है स्प्रेड हो जाना। वो कह रहा था कि जो मिस्ट होती है वो पूरी तरीके से स्प्लिट हो रही थी घर में या पूरी तरीके से परवेड हो रही थी घर में, फिर भी सारी विंडोज खुली हुई थी। तो परवेडिंग का मतलब क्या है, स्प्रेड हो रही थी या स्प्लिट हो रही थी। तो कौन सा ऑप्शन है, रिसीडिंग बाहर है, एरी बाहर है, इमॉर्टल बाहर है, क्या बचाएगा? Option number 1 that is spreading, right. चलो 158 पे आते हैं। Why was the narrator shocked when he reached the building? Reach, जब वो बिल्डिंग के पास पहुंचा तो वो शॉक क्यों हो गया था? The house was gloomy and seemed haunted. The narrator was welcomed by a stranger. The doors and windows were open in the misty weather. The interiors were inviting despite the ominous atmosphere. देखो फोर्थ बाहर है, 2 और 1 बाहर है। पहला थर्ड देखते हैं। The doors and windows were open in the misty weather. अब ये शॉकिंग चीज कौन सी लगी उसको कि यार ये मिस्टी इतना अजीब सा वेदर है, इतना हेजी सा वेदर है, फिर भी सारे दरवाजे और विंडोज खुले हुए हैं, ऐसा कैसे, कोई ऐसा कैसे कर सकता है? सिर्फ एक छोटी सी विंडो थी जो बंद थी, बाकी सब कुछ खुला हुआ था। यही चीज ऐसी स्ट्रेंज थी जो, अ, ऑथर ने या नरेटर ने यहाँ पे नोटिस करी थी। That's option number 3 would go correct. 159 says the given extract is a travelogue, a report, a narrative या फिर a biography. देखो ट्रैवल तो कहीं नहीं कर रहा है वो, रिपोर्ट भी नहीं बना रहा है कि क्या क्या चीजें मिली हैं, बायोग्राफी मतलब अपनी लाइफ के बारे में भी नहीं लिख रहा है या फिर किसी और की लाइफ नहीं एक्सप्लेन कर रहा है। इट्स अ नैरेटिव जिसमें वो एक कहानी बता रहा है कि मैंने क्या क्या देखा, क्या क्या ऑब्जर्व किया। 160 says which of these statements is not true? कौन सा गलत है? The narrator first contemplated going back to the road. The stranger was in a hurry to leave the building. The narrator was seeking food and shelter. The stranger leaving the house was its owner. अब देखो ये गलत है, फोर्थ वाला गलत है, है ना, क्योंकि अगर ओनर होता तो ऐसे वो किसी को पूछता, मतलब कोई भी स्ट्रेंजर आया तो पूछता कि भाई तुम कौन हो, कहां से आए हो। लेकिन ऑथर इसीलिए स्ट्रेंज था कि यार ये तो मेरे से पूछ ही नहीं रहा है, ये भी स्ट्रेंजर मैं भी stranger, so it is, uh, it is wrong. The stranger leaving the house was its owner, it is not, he was not. चलो नेक्स्ट पे आते हैं, फिर से एक, अ, दूसरा पैसेज है, दिस इज पैसेज नंबर 2, फिर से क्लोज टेस्ट करेंगे, देन वील वाइंड अप। चलो देखो, a fact that draws our attention is that according to his position in life an extravagant, extravagant कौन होता है? जो बहुत सारे पैसे खर्चा करता है। Man is either admired और लोथ, लोथ मतलब जिसको नफरत करते हैं लोग। A successful businessman doing does nothing to increase his popularity by being prudent with his money. A person who is wealthy is expected to lead a luxurious life and to be lavish with his hospitality.
If he is not so, he is considered mean and his reputation in business may even suffer in consequence. यहां तक समझते हैं। देखो क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि जो भी आदमी एक्स्ट्रावेगेंट होता है, जो खूब ज्यादा पैसे खर्चा करता है, वो किस पोजीशन पे बैठा हुआ है इसके बेसिस पे भी लोग उसको जज करते हैं। अगर कोई बहुत रिच है और वो बहुत कंजूसी से पैसे खर्च कर रहा है तो लोग सोचेंगे अरे यार ये कितना बेकार आदमी है। लेकिन अगर कोई गरीब आदमी है, जो नॉर्मल आदमी है, वो खूब ज्यादा पैसे खर्चा है तो आदमी क्या बोलेगा, अरे वो पैसे बहुत खर्च करता है, बहुत अयाशी करता है। आप समझ रहे हो, लोगों का देखने का नजरिया बहुत अलग अलग है। अगर अमीर आदमी खूब पैसे खर्च कर रहा है तो अच्छा है, क्योंकि लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि अमीर है तो बहुत सारे पैसे खर्च करे, बहुत लग्जरी गाड़ी में आए, बहुत बड़ा घर हो, लोगों को ज्यादा पैसे दे, ज्यादा चीजें महंगी खरीदे। लेकिन अमीर आदमी के अगर कॉन्ट्ररी देखें तो गरीब से कोई एक्सपेक्ट नहीं करता है। ऐसा माइंडसेट एक्चुअली आदमी का बन चुका है। Let's have a look. The paradox remains that he had not been careful with his money in the first place, he would never have achieved his present wealth. ये कह रहा है, देखो पैराडॉक्स है, पैराडॉक्स का मतलब है एग्जैक्टली ऑपोजिट चीज क्या है कि अगर अमीर आदमी ने वैसे कंजूसी से पैसे कभी ना खर्च किए होते, मतलब पैसे कंजूसी से खर्च ना किए होते पहले टाइम पे, तो अभी वो अमीर कहलाता ही नहीं, या अमीर बन ही ना पाता, राइट। तो वैसे कंजूसी से खर्च करके वो अमीर बना है, तो जरूरी नहीं कि हर आदमी बहुत दिल खोल के, बहुत पैसे हाथ खोल के खर्च करे। तो ये थोड़ा सा गड़बड़ी कर रहा है यहाँ पे, मतलब ये थॉट्स बता रहा है कि लोग ये गड़बड़ी करते हैं ऐसा जज करने में। Among the low income group a different set of values exists. The young clerk who makes his wife a present of a new dress when he has not paid his house rent is condemned as an extravagant. अभी कह रहा है, मान लो एक क्लर्क का एग्जांपल ले लेते हैं जिसने हाउस रेंट नहीं भरा, लेकिन वो अपनी अगर वाइफ को एक प्रेजेंट दे देता है जो थोड़ा सा महंगा है, तो उसको ऐसा बोला जाएगा कि यार तुम कितने बेकार हो, कितने गैर जिम्मेदार हो, कंडेम करने लगेंगे लोग उसको, एक्स्ट्रावेगेंट बोलने लगेंगे कि तुम बहुत अधिक खर्चे करते हो, अयाश हो तुम, ऐसे वर्ड यूज करने लगेंगे। Carefulness with money to the point of meanness is applauded as a virtue. Nothing in his life is considered more worthy than paying his bills. अगर वो सारे बिल्स को टाइम पे पे कर रहा है, कौन जो यहाँ पे कैशियर है, क्लर्क है, अगर वो सारे बिल्स को टाइम पे पे कर रहा है, इसका मतलब वो बहुत बढ़िया से लाइफ जी रहा है या फिर बहुत जिम्मेदार आदमी है, ऐसा लोग जज करते हैं। The ideal wife for such a man separates her housekeeping money into joyless little piles. So much for rent, for food, for the children's shoes. She is able to face the milkman with equanimity every month. Satisfied with her economizing ways and even knows that guilt of buying something he can't even really afford. As for myself, I fall neither of these categories. If I have money to spare, I can be extravagant, but when, as it's usually the case, I'm hard up and then I'm the meanest man imaginable. अभी कह रहा है कि जो उसकी वाइफ होती है, जो भी जो क्लर्क है उसकी जो वाइफ होती है, वो हर चीज में सोच समझ के कंजर्वेटिव तरीके से चीजों को खर्चा करती है, मतलब हर आदमी से उसको तालमेल बिठा के रखना पड़ता है, इक्वानिमिटी बिठा के रखनी पड़ती है, even with the milk man, मतलब जैसे टाइम टाइम पे वो आके तगादा ना करे, so she has to make everything equalised, right. अब यहाँ पे ऑथर अपने बारे में कह रहा है, if I have money to spare I can be extravagant, but when, as it's usually the case, I am hard up and then I am the meanest man imaginable. कह रहा है कि अगर मेरे पास पैसा हो तो अगर मैं खर्च करने लगूं तो लोग क्या समझेंगे कि ये मतलब बहुत मीन है, बहुत एक्स्ट्रावेगेंट है, इस हिसाब से लोगों का माइंडसेट बना हुआ है। So this was all this passage was about. Let's look at the questions.
फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है select the antonym of the loathed as used in the passage. Loath का मतलब हेटेड होता है, ठीक है। अब मेरे को एंटोनिम बताना है, कर्स्ड है, शन्ड है, अडोर्ड है, डिस्पाइज्ड है। देखो कर्स्ड नेगेटिव हो गया, शन्ड भी नेगेटिव हो गया, डिस्पाइज्ड भी नेगेटिव हो गया। एंटोनिम बताना तो मतलब पॉजिटिव चाहिए। लोथ का मतलब हेटेड हो गया, अडोर्ड का मतलब क्या होता है, जिसको अडॉर्न करो, जिसको लव करो, जिसको प्यार करो, थोड़ा सा पॉजिटिव कॉन्टेक्स्ट में लेके जाओ। सो थर्ड के साथ में जाना पड़ेगा बिकॉज हमें ऑपोजिट पूछा था। 162 says which of these is not true, मतलब फॉल्स बताओ। People who lead a luxurious life are expected to enter entertain lavishly, बिल्कुल सही है। A low income person is considered worthy if he pays bills on time, बिल्कुल सही है। The author is at liberty to be extravagant at all times, बिल्कुल नहीं। The rich amass wealthy by spending money economically, the rich man amass wealthy by spending money economically, the rich amass wealth by spending money के बिल्कुल ये फोर्थ सही है, सेकंड सही है एंड फर्स्ट सही है, थर्ड वाला बाहर हो जाएगा। द ऑथर को हमेशा लिबर्टी नहीं है कि तुम बहुत अधिक खर्चे करो, उसको भी इवन लोग जज करने लगेंगे। यही तो लास्ट में कह रहा था कि अगर मैं ऐसा करना शुरू कर दूं तो people will be judgmental irrespective of who I am, right. So ऐसे ही सही हो जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं 163 सेज द वर्ड इक्वानिमिटी, मतलब क्या होता है, तालमेल बना के रखना, मतलब किसी भी कॉन्टेक्स्ट में अपना आपा ना खोना इज इक्वानिमिटी। ऑप्शंस है tranquillity, frustration, anxiety and agitation. देखो फ्रस्ट्रेशन, एंजाइटी एंड एजिटेशन ये सब बाहर हो जाएंगे जस्ट बिकॉज ये नेगेटिव है। ट्रैंक्विलिटी का मतलब क्या होता है, एकदम शांति बना के रखना, किसी भी चीज में बहुत ज्यादा घबराना नहीं। So tranquillity and equanimity are synonyms, मतलब सिमिलर मीनिंग्स इनके हैं। 164 says if a successful businessman is judicious with his money, his business flourishes, his reputation suffers, his popularity rises, his prestige improves. देखो his reputation suffers, अगर क्या हो जाएगा, अगर सक्सेसफुल आदमी क्या करने लगे, अपने पैसे को बहुत बचा बचा के खर्च करने लगे, तो लोगों के हिसाब से क्या हो जाएगा, अरे वो बहुत बेकार आदमी है, बहुत कंजूस है, बहुत मक्खी चूस है, ऐसा बोलते हैं। So his reputation suffer, that's what passage says. So we'll go with option number 2. 165 पे आते हैं, which of these can be inferred from the passage, कौन सा इन्फर कर सकते हैं, मतलब कौन सी चीज पैसेज में मिल सकती है। पहला देखते हैं, extravagance is applauded in some and condemned in others, बिल्कुल सही है। Wealthy people are stingy as far as philanthropy is concerned, ये बाहर है, इसकी बात नहीं कही है। For the wealthy prudence with money is considered a virtue, नहीं, वेल्दी के लिए भी प्रूडेंस कंसिडर्ड नहीं करी गई है। People who have a meagre income are expected to be spendthrifts, नहीं नहीं नहीं, people who have a meagre income are expected to be spendthrifts. पहला कह रहा है which of these can be inferred, extravagance is applauded in some and condemned in some, ठीक है। People who have a meager income are expected to be spendthrifts, नहीं, फोर्थ बाहर हो जाएगा, first is in, so it would be option number 1, right. Alright, so कोई नहीं, we'll cover these questions in next class. ये सारे, uh, मैं कवर कर दूंगा नेक्स्ट क्लास में, इस क्लोज टेस्ट को कवर करते हैं अगली क्लास में। Till then thank you, have a nice time.